हे मेरे लोगों, उसमें से निकलाओ, कि उसकी विपत्तियों में से कोई तुम पर आना पड़े परमेश्वर हमें अध्याई अठरा में बताता है कि वह अपनी बड़ी विपत्यों से बड़े नगर बैबिलोन को नश्ट करतेगा क्योंकि अंतर समय तक यह संसार परमेश्वर की द्रश्टी के सामने बहुत अधिक गंदा और पापी हो गया होगा और क्योंकि परमेश्वर के पास अपनी श्रुष्टी को नास करने के अलावा और कोई विकलप नहीं होगा इसलिए वह विनाश्वकारी विपत्यों को अनुमती देगा जो पूत्वी को समाप कर देगी इसलिए इस दुनिया को तपतर नाश किया जाएगा जब तक यहां पूरी तरह से नश्ट न हो जाए परमेश्वर द्वरा संसार को नश्ट करने का वास्तावी कारण यह है कि उसने अपने भविश्य वक्ताव और संतों का लहू देखा और क्योंकि इस दुनिया परमेश्वर के द्वारा दी कई खीजों के साथ बहुत अधिक और बहुत बड़े पाप की होंगे इसलिए यहां परमेश्वर के लिए सहन करना मुश्किल होगा परमेश्वर ने जो सबसे सुन्दर गुरू बनाया है वह है पुरुत्वी ऐसा इसलिए है क्योंकि स्वयम परमेश्वर ने इस कुथवी पर बड़े दिल्चस्पी के साथ कार्य किया है और क्योंकि यह वो स्तान भी है जहां परमेश्वर की योजना और येश्व मसी में पापियों को बचाने का उसका कार्य पूरा हुआ है फिर भी परमेश्वर ने पहले से ही योजना बना ली है कि वह इस संसार को कैसे नस्ट करेगा और कैसे वह मसी के राज्य को लाएगा जब ये संसार सब प्रकार की गंदकी से भर जाएगा तब परमेश्वर अपने दूतों के द्वारा साथ कटोरों की विपतियों से उसका नाश करेगा उसके बाद परमेश्वर सब कुछ नया करेगा और अपने पवित्र लोगों को अपने नए संसार में राज्य करने देगा गिरा हुआ बैबिलोन सहर पृत्वी के राजाओं ने संसार की वस्तू के साथ व्यविचार किया है और उसके एशो आराम में जीवन व्यतिक किया है जबकि सभी व्यापारी भी परमेश्वर ने उन्हें जो कुछ भी दिया है उसे बेशने और खरीदने में व्यस्त है लालच की खोज में उन्होंने परमेश्वर को खो दिया है परमेशुर सब कुछ और सभी चीजों को नश्ट कर देगा इमारतों, धर्मों, धर्मकी भीतार पाए जाने वाले चीज़े धर्मकी माधियम से खुद को समरूत करने वाले लोग राजा, राजनेता, बहुतीक संपती से ग्रस्त लोग और बहुत कुछ इन सभी को परमेशुर द्वारा नाश कर दिया जाएगा परमेशुर इस पृत्फी की सब इमारत को ढढ़ा देगा और किसी भी इमारत को स्थीर न रहने देगा और लोगों से लेकर वनो और व्रुक्षो तक सब वस्तों को अपनी आग से नाश करेगा जब इस दुनिया में सब कुछ इस प्रकार नाश होगा तो लोग विलाप करेंगे और रोएंगे विशेश रूप से परमेश्वर उन सभी को नश्ट करना सुलिष्ट करेगा जिन्होंने धर्मक के माध्यम से खुद को सम्रूत किया है हमारे लिए इस तथ्यों को पहले से जानना और इस पर विश्वास करना बहुत महत्वपूना है कि परमेश्वर इस तरह इस खुपशरत दुनिया को नश्ट कर देंगे जिसे उन्होंने खुद बनाया था इस समय परमेश्वर नया जिन्हों पाई हुए संतों को जिन्होंने येश्वर मसी के पहले पुनरुथान में भाग लिया था इस पृत्वी पर एक हजार वर्सों तक शार्षन करने के अनुमती देगा प्रभु के राज्य के साथ वह संतों को पानी और आत्मा के सुसमाचार की सेवा करने और इस पृत्वी पर अपने विश्वास के रक्षा के लिए श्रहिद होने के लिए भरपाई करेगा परमेश्वर उन्हें दस नगरों, पांच नगरों और दो नगरों पर अधिकार देगा और उन्हें एक हजार वर्ष तक राज्य करने देगा और इसके बाद वह उन्हें हमेश्वा के लिए रहने के लिए नया स्वर्ग और पृत्वी देगा तो फी परमेश्वर पुत्वी को क्यों नश्ट करने जा रहा है जो पूरे ब्रह्मान में सबसे सुन्दर ग्रह है यह केवल इस धर्ती पर ही संभव है कि मचलिया नदियों में तेर सकती है जंगली जानवर जंगलों में विच्छन कर सकते हैं मनुष्य जाती जी सकती है लेकिन क्योंकि परमेश्वर अब ऐसे संसार को और अधिक सहन नहीं करेगा जहां पाप इतना अधिक हो गया है वह अपनी विपत्यों के साथ इस संसार को पूरी तरह से उझाड़ देगा परमेश्वर ने दुनिया को नस्ट करने का फैशला किया है इस पूर्थिव पर रहने वाले सभी लोग जिनोंने उध्धार प्राव किया है उन्हें छोड़ कर सभी लोग सांथ कटोरे की विपत्यों से नस्ट हो जाएंगे क्योंकि अंच समय के सभी धर्मी लोगों को इस दुनिया द्वारा श्रहित किया जाएगा सताया जाएगा और उत्पीडन किया जाएगा इसलिए परमेश्वर उनके बुरे कामों के बदले में दुनिया को ही कुचल देगा जब समय आएगा तब धार्मीक अगवे और विव्यापारी जिन्होंने लोगों की आत्माओं का सौधा किया होगा वे सम नास हो जाएंगे परमेश्वर नकेवल उन सभी लोगों को मार डालेगा जिन्होंने नया जन्म पाये बिना धर्म गुरुओं के रूप में कार्य किया बलकि वह उन्हें शैतान के साथ आग और गंदक की जिल में भी फैंक देगा परमेश्वर निश्चित रूप से इस दुनिया को नश्ट कर देगा इस प्रकार हम बहुत कुछ समझते हैं और संदे से परे विश्वास करते हैं कि इस दुनिया को नश्ट किया जाना है परमेश्वर उन सभी व्यापारियों को मार डालेगा जो सभी प्रकार की महान चीजों का दावा करते हैं और अपने धर्मों में लोगों की आत्माओं का सौधा करते हैं और फिर भी बले ही परमेश्वर की विपत्या इतनी निकट है लोग अभी भी अपने आत्मा विश्वास में अभिमानी बने हुए है जरा इस धर्ती के धर्मगुरुव पर एक नजर डालिए क्या वे सभी घमंडी नहीं है जैसे कि वे परमेश्वर के सामने सही काम कर रहे हो क्या इसे लोग वास्तों में परमेश्वर के द्वारा स्विक्रूद होंगे यदि परमेश्वर ने कहा है कि वह इन लोगों की पापों के लिए इस दुनिया को नश्ट कर देगा तो हमें ऐसा ही विश्वास करना चाहिए क्योंकि सबी चीज़े ठीक वैसे ही होगी जैसे परमेश्वर ने कहा है और हमें अपने विश्वास की रक्षा करनी चाहिए मैं यहां सिर्फ उन पंथ के अगूव में से एक की रूपे नहीं कह रहा हूँ जो अपने स्वयम के छोटे सी धान बनाते हैं और आने वाले सर्वनास की बाग करते हैं लेकिन मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमें उस पर विश्वास करना चाहिए जो परमेश्वर ने हमें पवित्र स्थान में बताया है अर्थाज जीवित परमेश्वर निश्चित रुप से साथ कटोरों की बड़ी विपतियों के साथ इस दुनिया को नश्ट कर देगा हमें खुद को इस संसार में शामिल नहीं करना चाहिए जो जल्दी ही नास होने वाला है हमें यहां सोचकर खुद को मुर्क नहीं बनाना चाहिए कि इस दुनिया की दौलत और मुल्य हमेशा के लिए होगा यह जानते हुए कि परमिश्वर सभी धर्मगुरुव और उनके अनुयायों को भी कुछल देगा हमें प्रभु की वापसी की दिन की प्रतिक्षा में जीवन जीना चाहिए यदि हम ऐसा नहीं करते हैं तो हम अंत में संसार में गिर जाएंगे एक ऐसा संसार जो सिग्रही नश्ट हो जाएगा इस प्रकार अपने ही विनास का सामना करने वाली दुनिया में न गिरने के लिए हमें विश्वास करना चाहिए कि यहां पृत्वी वास्तों में नश्ट हो जाएगा परमिश्वर अभी जीवित है और जब समय आएगा तो जो कुछ उसने कहा है उससे पूरा करेगा हाला कि यहां सच है कि नया जिन में पाय हुए लोगों के बीच भी ऐसे लोग हैं जिनका विश्वास अभी परिपक्व नहीं हुआ है फिर भी हम सभी को बिना किसी संदे के विश्वास करना चाहिए और हम सभी को एक बार फिर से जागना होगा हमें जल्द ही ना सोने वाले इस दुनिया के लिए हिम्मत नहीं हारनी चाहिए बलकि इसके बजाए परमेश्वर के वचन में अपने अटल और द्रड विश्वास को रख कर अपना जीवन जीना चाहिए हमारे दिल कभी कभी कमजोर हो सकते हैं लेकिन फिर भी हमें द्रड विश्वास के साथ जीना चाहिए परमेश्वर इस संसार के लिए ये सब कार्य करेगा ये हमारे लिए अद्बूत है यदि परमेश्वर इस संसार को नश्ट न करे और उसके स्थान पर मसी के नए राज्य का निर्माण न करे तो धर्मी बहुत निरास होंगे यही कारण है कि परमेश्वर की योजना इतनी अद्धभूत है और यह धर्मी संतों को आश्रा देती है यदि अविश्वासी लोग अहंकारी बने रहे और फिर भी इस पृत्वी पर आनंद के साथ रहे और यहां तक की हमारे साथ स्वर्ग में भी प्रवेश्व करे तो यह हमारे साथ अन्याय होगा और परमेश्वर ऐसा कभी नहीं होने देगा परवेश्वर ने वाइदा किया है कि वहां उन सभी लोगों का न्याय करेगा और उन्हें नश्ट कर देगा जो धर्मियों को सताते हैं अपने जूट से उन्हें पिड़ा देते हैं और संतों का खुन बहाते हैं यहां बिल्कुल भी सही नहीं है यदि संसार के पाफियों के लिए परमेश्वर का न्याय नहीं होता तो क्या यहां उन धर्मी लोगों के साथ अन्याय नहीं होता जिन्होंने सभी प्रकार की परेशानियों और कठिनायों का सामना करने की बावजूद द्रड़ता से प्रभु के लिए अपना सारा जीवन वेतित किया है, इसलिए यह सही है कि परमेश्वर इस दुनिया का न्याई करे, जब यह दुनिया नो के समय की दुनिया की तरह हो जाएगी, तो परमेश्वर निश्चित रुप से पूरी दुनिया को उलट पलट कर देगा और इसे नश्ट कर देगा, क्योंकि हम प्रभु मे रह सकते हैं और प्रतिक सा कर सकते हैं। दुनिया को बड़े पैमाने पर अपनी चपेट में ले रही है। पहले अकाल्पनिय आपदाय जैसे महान अकाल और विनाशकारी भुकम पूरी दुनिया पर आ रहे हैं। जब ये सत चीजे हो रही है तो हमें विश्वास करना चाहिए कि परमेश्वर का अस्तित्व है। और यहां जानते हुए अपना जीवन जीए कि परमेश्वर उन सभी का न्याय करेगा और उन्हें नश्ट कर देगा। जो इस दुनिया में रहते हुए केवल अपनी वासनाओ के लिए जीते हैं। आज की दुनिया में पाप बहुत बढ़ गया है। क्या दुनिया अपने अत्यदिक भूण विलास में डूबी हुई है। लोग अपने आत्मी कुन्नती पर ध्यान देने के बजाए साधी करने, खाने पिने और एक पुरुष दुसरे पुरुष के साथ योन पाप करता है। और कुछ त्रिया स्वभाविक व्यवहार छोड़कर आपस में कामातूर होकर जलने लगती है। क्या नूक के समय में संसार ऐसा नहीं था? आप सदोम के लोग शब्द की व्युत्पति के बारे में अच्छी तरह से जानते होंगे। जब सदोम और अमुरा को नश्ट किया गया था, तो उनकी संस्कूरुती आज की दुनिया की तरह ही थी, जिसमें हम रहते हैं। यह दुनिया इतनी गंदी और पापी हो गई है कि परमेश्वर आग को गिरागर इसमें भस्म कर देगा और यहां पूरी तरह से दुष्टात्मा के कबजे में हैं। जूटे भविश्य वक्ताओं को मौत के घाट उतार दिया जाएगा। जूटे भविश्य वक्ता हमेशा भवतिक संपती की तलास करते हैं और अवेध रूप से धन जमा करते हैं। अपने धार्मिक संस्थानों को दी गई सापेक्स सत्ता के पीछे चित्ते हैं। यदि आप येश्य में विश्वास करते हैं तो आप अमीर होंगे, अच्छी तरह से जीएंगे और अपनी बीमारी को चंगा पक करना पाएंगे। आपको यह समझना चाहिए कि इस तरह के हर जूट के पीछे भावतिक शोषन का चिपा उद्देश हमेसा मौजुद होता है। और साथ कटोर की बड़ी विपतिया आने वाली है। परमेश्वर हमें बताता है कि जो लोगों को धोका देते हैं और जो जूटे वविश्य वक्तावत वारा धोका खाते हैं, दोनों का नियाए समान रूप से किया जाएगा। हमें इस दुनिया की और नहीं देखना चाहिए और इसका अनुसरन कभी नहीं करना चाहिए। इसके बजाए हमें यहां विश्वास करना चाहिए कि परमेश्वर जीवित है, इसलिए जो लोग येश्वर विश्वास नहीं करते, परमेश्वर के खिलाफ खड़े होते हैं और धर्मियों को सताते हैं, उन सभी का नियाए किया जाएगा और उन्हें अनंत मृत्यु का द झाल